नमस्कार, मैं जनवक्ता श्रीओम गौतम आज फिर से एक बड़े मुद्दे को लेकर आपके सामने हाजिर हूं। आज Delhi हाई Court ने एक बड़ा फैसला सुनाते हुए चौरासी दंगों के मुख्य आरोपी सज्जन कुमार को उम्र कैद की सजा सुनाई। इससे पूरा सिख समाज एक तरफ उद्वेलित है, लेकिन उसके साथ साथ सिख समाज में एक बहुत बड़ा क्षोभ भी है कि आज ही के दिन मध्य प्रदेश में एक ऐसे व्यक्ति को मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलाई जाने वाली है जिस व्यक्ति पर गुरुद्वारा रकाबगंज पर के सामने खड़े होकर दंगे कराने का आरोप है। जी हां, मैं बात कर रहा हूं कांग्रेस के संभावित मुख्यमंत्री, संभावित कहिए या कि थोड़ी देर बाद वो मुख्यमंत्री कांग्रेस का बन जाएगा, कमलनाथ की। कमलनाथ के ऊपर आरोप लगे थे कि कमलनाथ उस समय गुरुद्वारा रकाबगंज के बाहर करीब दो घंटे रहे जब वहां पर दंगा हुआ और चार हजार की भीड़ ने दो सिखों को मारते हुए गुरुद्वारा रकाबगंज को तहस नहस कर दिया था। इसी को लेकर आज Delhi में अकाली दल और कई सारे संगठन मिलकर इसका विरोध कर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी Delhi प्रदेश के प्रवक्ता बग्गा हैं, बग्गा ने घोषणा की है कि वो इसको लेकर आमरण अनशन भी करेंगे। अब सवाल ये उठता है कि जो कमलनाथ के ऊपर चौरासी दंगों का आरोप है, कांग्रेस पार्टी उस व्यक्ति को आज ही के दिन मुख्यमंत्री बना रही है, तो कांग्रेस पार्टी किस किस वजह से पंजाब में आज शासन कर रही है और उसका राष्ट्रीय जो अध्यक्ष है वो कैसे जवाब देगा, जिसको राजीव गांधी ने भी कहा था जब इंदिरा की मौत हुई थी, इंदिरा की मौत के अगले दिन यानी एक नवंबर को पूरी Delhi में, Delhi के साथ साथ कानपुर, मथुरा जैसे शहरों में भी तमाम दंगे हुए थे। उस समय हमारी भी उम्र बहुत ज़्यादा नहीं थी, लेकिन हमने भी देखा था कि किस तरह सड़कों पर लोग सिखों की दुकानों से लूट कर सामान को ले जाते हुए हमने उस समय देखा था। और Delhi के दंगों में तो जहां सरकारी तौर पर बताया जाता है सैकड़ों लोग मारे गए, उससे ज़्यादा लोग मारे गए, उससे ज़्यादा लोगों की क्षति हुई, लेकिन इस पूरे मामले में जो सबसे बड़ा दोषी था वो तो कांग्रेस पार्टी के तमाम बड़े नेता, जिनमें सज्जन कुमार, जगदीश टाइटलर, एच के एल भगत, इनके नाम आए और इनके खिलाफ अभी Court में केस भी चल रहा है। लेकिन सज्जन कुमार को अगर उम्र कैद हुई है तो कमलनाथ को क्यों नहीं इस मामले में सजा सुनाई जाए। इस मामले में आज की सुप्रीम Court के दोनों, ये हाई Court के दोनों जजों की जो टिप्पणी है वो बहुत मायने रखती है। उस टिप्पणी में साफ कहा गया है कि ये लोग उसमें इन्वॉल्व थे, लेकिन राजनीतिक रसूख के रहते ये लोग बचने में कामयाब रहे। और यही वजह थी कि जब Delhi की निचली अदालत ने फैसला दिया था तो सज्जन कुमार सहित बाकी नेताओं को बरी कर दिया था।
सज्जन कुमार को तो खैर उसके किए की सजा मिल चुकी है, उसको पूरी उम्र बाकी की जो जिंदगी है वो जेल में काटनी पड़ेगी, लेकिन उसी दंगे का आरोपी आज मध्य प्रदेश जैसे बड़े राज्य का मुख्यमंत्री बनने जा रहा है। ये अपने आप में बड़ी शर्मनाक घटना है। कमलनाथ का मामला क्या है, इसको तफसील से जान लेते हैं। दरअसल कमलनाथ को लेकर तीन मुख्य गवाहों ने कहा था कि जब रकाबगंज गुरुद्वारा में वहां पर जब दंगा हुआ, जब भीड़ बेकाबू होकर लोगों को मारने लगी, तो कमलनाथ को वहां पर नेता की स्थिति में डायरेक्शन देते हुए देखा गया था। तीन मुख्य गवाह इस पूरे मामले में थे। एक थे पत्रकार संजय सूरी, दूसरे थे सुभाष टंडन, Delhi पुलिस के कमिश्नर तत्कालीन, और एक एडिशनल कमिश्नर जो थे गौतम कौल। सुभाष टंडन और गौतम कौल ने भी यह बात माना था कि दो घंटे उस समय कमलनाथ वहां पर जो उस समय सांसद थे वो गुरुद्वारा रकाबगंज के सामने दिखे। इस बात को दो, इस पूरे मामले में दो जुडिशियल कमीशन बने थे, एक मिश्रा कमीशन, दूसरा नानावती कमीशन। नानावती कमीशन ने भी हालांकि ये तो माना था कि कमलनाथ वहां पर उपस्थित थे, लेकिन अब चूंकि हाई Court के जो जजों की टिप्पणी है उसको अगर इंटर लिंक किया जाए, इससे जोड़कर देखा जाए, तो निश्चित तौर पर जब नानावती आयोग ने अपनी रिपोर्ट दी थी उस समय मनमोहन सिंह सरकार थी और कमलनाथ कॉमर्स मिनिस्टर थे। इस वजह से उनके रसूख को देखते हुए उन्हें बेनिफिट ऑफ डाउट दिया था, यानी कि संदेह का लाभ देकर संजय सूरी के ही बयान को आधार बनाया था। जबकि संजय सूरी ने यह भी कहा था उसी बयान में कि मैं देख रहा था कि वहां पर खड़े होकर कमलनाथ भीड़ को डायरेक्शन दे रहे थे, लोगों को कंट्रोल कर रहे थे। अब उसी में पीछे एक लाइन उनकी रही होगी बाद में, उसी बयान में लंबा बयान था कि बाद में कमलनाथ ने कुछ लोगों को वहां से जाने के लिए बोला, तो नानावती कमीशन ने इस लाइन को आधार बना लिया। लेकिन उससे पहले जो उन्होंने कहा कि मैं देख रहा था कि वो डायरेक्शन दे रहे थे, चार हजार की भीड़ को तोड़ फोड़ के लिए भी उकसा रहे थे। देखिए, उकसाना आपराधिक षड्यंत्र जो कहता है उसी में आता है। आज सज्जन कुमार को जो सजा हुई है उसमें भी यही मुख्य जो आरोप है कि आपराधिक षड्यंत्र करके लोगों को दंगा करने के लिए उकसाया, जिससे वहां तमाम सिखों की जान गई। तो वही मामला कमलनाथ पर क्यों नहीं चलता है? दूसरी तरफ आज कमलनाथ की शपथ ग्रहण को लेकर कई लोगों के चेहरे भी जनता के सामने स्पष्ट हो गए हैं, जिनमें Delhi का मुख्यमंत्री केजरीवाल भी है जो वहां शपथ ग्रहण में जा रहा है, जबकि Delhi के दंगे हुए, Delhi की सिख कौम ने उसका समर्थन भी किया, पंजाब में भी सिखों ने उसको वोट दिया, लेकिन वही व्यक्ति एक दंगा आरोपी के शपथ ग्रहण में जाने का दावा कर रहा है।
दूसरी तरफ दिग्विजय सिंह जैसे कांग्रेसी नेता हैं जो ये कह रहे हैं कि Kamalnath के खिलाफ कोई एफआईआर नहीं है, इसलिए Kamalnath पर आरोप नहीं लगाया जा सकता। लेकिन जो तीन प्रमुख गवाह इस बात को कह रहे हैं, अब सवाल यह है कि गुरुद्वारा रकाबगंज जो पार्लियामेंट के जस्ट बगल में है और जहां से शुरुआत हुई थी दंगे की, एक तरीके से कहा जाए कि सबसे पहले गुरुद्वारा रकाबगंज वहां लोग पहुंचे थे, ये अपने आप में बड़ी घटना थी। ये बहुत ही पवित्र स्थान माना जाता है सिख धर्म के लिए, क्योंकि यहीं पर गुरु तेग बहादुर का जब बलिदान हुआ था तो उसके बाद बंजारा एक वहां ले गया था और वहां उनकी अंत्येष्टि की गई थी रकाबगंज में। उस गुरुद्वारे के सामने Kamalnath का होना ही अपने आप में एक बड़ा आरोप सिद्ध करता है, उसके जो जुर्म है उसको सिद्ध करता है। फिर उसके बाद में उस व्यक्ति का दो घंटे तक वहां खड़े रहना, ये अपने आप में ये सबूत है इस बात का कि Kamalnath उस पूरे मामले में बहुत बड़ा दोषी है। उसको इस मामले में कांग्रेस गवर्नमेंट ने, मनमोहन सिंह की गवर्नमेंट ने, जिसको कभी सिद्धू कहता था कि ये सरदार नहीं है, उसी सरदार की गवर्नमेंट ने सिख दंगों के आरोपी को मंत्री बनाया था और दबाव डालकर नानावती आयोग से उसको बरी करा दिया था। इसी को आधार बनाकर आज कांग्रेस पार्टी Kamalnath को सिख दंगों के आरोपी की लिस्ट से बाहर करने की बात कहती है कि Kamalnath पर कोई आरोप सिद्ध नहीं हुआ है। लेकिन इतना समझ लीजिए कि अगर जुर्म करने वाला ज़्यादा ताकतवर है तो जुर्म को कुछ समय तक तो वो छुपा लेगा, लेकिन कभी न कभी तो उसका जुर्म खुलकर ही सामने आएगा, जनता की नज़र में आएगा। जनता की अदालत सबसे बड़ी अदालत है। जनता को इस बात पर खुलकर सड़कों पर आते हुए आज हम देख रहे हैं Delhi की सड़कों पर जिस तरीके से सिख समुदाय के लोग इस बात का विरोध कर रहे हैं कि एक दंगा आरोपी को, एक हत्यारे को इस तरीके से मुख्यमंत्री क्यों बनाया जा रहा है, और यह भी उस पार्टी के द्वारा जिसे उन्होंने अभी कुछ दिन पहले पंजाब में जिताकर सरकार बनवाई है। तो इस बात का जवाब राहुल गांधी को भी देना पड़ेगा, सोनिया गांधी को भी देना पड़ेगा और पूरी कांग्रेस पार्टी को देना पड़ेगा, क्योंकि कोई व्यक्ति अगर वो सांसद की स्थिति में है और चार हजार की भीड़ किसी जगह पर तहस नहस मचा रही है, दंगा कर रही है, और वो व्यक्ति वहीं खड़ा रहता है, वहां लोगों को डायरेक्शन देता है। अब चूंकि संजय सूरी जो उस समय पत्रकार थे, उनकी गवाही लिखित में भी हुई और नानावती आयोग के सामने उन्होंने मौखिक तौर पर भी माना था कि ये जो डायरेक्शन देने का काम था वहां Kamalnath ही कर रहा था। तो ऐसी स्थिति में ये न मानने के लिए कोई भी बड़ी तर्क नहीं दिखता कि वहां Kamalnath ने दंगा नहीं कराया था। अगर दंगा कराया था और आज तक वो दोनों कमीशन से बच गया, उसके खिलाफ एफआईआर नहीं हुई, तो एफआईआर तो अब भी हो सकती है, क्योंकि उसी मामले में देखते हुए जब सज्जन कुमार को जिसको निचली अदालत ने बरी कर दिया था। कांग्रेस तो अब यह भी तर्क दे सकती है कि हाई Court ने मामला पलट दिया है, डिसीजन पलट दिया है, लेकिन निचली अदालत ने तो बरी कर दिया था, सज्जन कुमार का कोई दोष नहीं है। याद रखिए कि सज्जन कुमार भी उस समय सांसद हुआ करता था, जगदीश टाइटलर भी कांग्रेस का एक नेता था, एच के एल भगत, इसकी मौत हो चुकी है। ये सारे नेता वहां उस समय भीड़ को कंट्रोल कर रहे थे, उसको डायरेक्शंस दे रहे थे, उसको उकसा रहे थे। तो ये मानने के लिए कोई कारण नहीं है कि जो दंगा गुरुद्वारा रकाबगंज में हुआ था उसको कराने में कमलनाथ का हाथ नहीं है, क्योंकि कमलनाथ की उस समय जैसी छवि थी, वो संजय गांधी के कभी मित्र हुआ करते थे और संजय की मौत के बाद में इंदिरा गांधी ने जिस तरीके से उस पर विश्वास जमाया था, तो ये संजय वाली टीम थी जो अपनी दबंगई के लिए जानी जाती थी, चाहे सज्जन कुमार हो, जगदीश टाइटलर हो, धवन हो, कैप्टन सतीश शर्मा हो, कमलनाथ हो, ये सारे के सारे लोग अपनी जो उग्र प्रवृत्ति के लिए जाने जाते थे। तो इसमें कैसे माना जा सकता है कि उग्र प्रवृत्ति का व्यक्ति कमलनाथ, जो उस समय सांसद भी था, और दूसरी बात एक और चीज कही जाती थी कि कमलनाथ को इंदिरा का तीसरा बेटा भी माना जाता था। उसके संबंध जो इंदिरा से जिस तरीके से थे वो बेटे की तरह से थे। वैसी स्थिति में कमलनाथ जैसा व्यक्ति एक गुरुद्वारे के सामने खड़ा हो गए, जहां दंगा होता है, जहां दो लोगों को जिंदा जला दिया जाता है, वहां दो घंटे रहता है और शांत रहता है, उसका दोष कैसे नहीं माना जाएगा? क्योंकि उसी इंदिरा के एक बेटे ने कहा था कि जब बड़ा पेड़ गिरता है तो जमीन हिलती है। उसी का ये तीसरा बेटा, मुंह बोला बेटा, वहां क्यों नहीं दोषी माना जाए उस पूरे वाकये का? मैं तो कहता हूं कि इस मामले को दोबारा से खुलना चाहिए और इसके ऊपर एक नई एफआईआर दर्ज होनी चाहिए। उससे पहले कांग्रेस पार्टी की आंखों में अगर थोड़ी बहुत भी शर्म बाकी है तो कमलनाथ को शपथ लेने से रोकना चाहिए, क्योंकि आज ही एक बड़ा फैसला उस दंगे के मामले में आया है। चौंतीस साल बाद ये फैसला आ रहा है, तो उसकी कम से कम उन तमाम हजारों लोगों की आत्मा को सम्मान देने के लिए कांग्रेस पार्टी अगर थोड़ी बहुत शर्म बची है, थोड़ी बहुत आंखों में पानी बचा है, तो इसको रोकिए और एक हत्यारे को, एक दंगाई को मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री बनने से रोकिए।